नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल saral gharelu nuskhe में। दोस्तों, मौसम में जब भी बदलाव आता है, ठंडी से गर्मी या फिर गर्मी से ठंडी का मौसम आता है, तो सर्दी जुकाम खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है। ऐसे में सीने में भी बलगम बनने लगता है, जिसकी वजह से बार बार खांसी आने लगती है। अगर इस खांसी को समय रहते सही टाइम पर रोका नहीं गया तो ये खांसी और भी कई सारी प्रॉब्लम कर सकती है, कई सारे खतरनाक रोग भी दे सकती है। इसीलिए जल्द से जल्द इस खांसी को रोकना चाहिए। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूँ जिसका प्रयोग करके आप सीने में जमे हुए बलगम को दूर कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपको खांसी भी नहीं आएगी। कैसी भी खांसी होगी वो बिल्कुल पूरी तरीके से रुक जाएगी। तो फिर आइए बिना किसी देरी के इस नुस्खे को जानते हैं कि कैसे बनाना है इस नुस्खे को। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए होगा काली मिर्च के दाने। जी हाँ दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको लगभग 10 से 15 काली मिर्च के दाने लेने होंगे। दोस्तों, काली मिर्च में मौजूद एंटीबैक्टीरियल और एंटी माइक्रोबियल गुण हमारे शरीर में इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं। खांसी की समस्या के लिए काली मिर्च का प्रयोग बहुत ही ज़्यादा किया जाता है। यहाँ पे दोस्तों आपको 10 से 15 काली मिर्च के दाने को लेना है और इसे बिल्कुल बारीक पीस लेना होगा। इस तरीके से दोस्तों आपको काली मिर्च के दाने को बारीक पीस लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको इसमें एक और चीज़ का प्रयोग करना होगा और वो है हल्दी। जी हाँ दोस्तों, हल्दी का प्रयोग आपको इसमें करना है। हल्दी में भी मौजूद एंटी माइक्रोबियल, एंटी बैक्टीरियल और भी कई सारी ज़रूरी चीज़ें हमारे शरीर में इम्यूनिटी के लेवल को बढ़ाती है, हमारे शरीर को रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करती है। सर्दी जुकाम, खांसी, बुखार या फिर खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर है। दोस्तों यहाँ पे आपको लगभग 1/4 चम्मच हल्दी का प्रयोग करना है। इस तरीके से यहाँ पे मैं 1/4 चम्मच हल्दी काली मिर्च में मिला लेता हूँ। इसे इस तरीके से मैं मिक्स कर दूंगा। इसके बाद दोस्तों आपको एक गिलास पानी लेना होगा। इस पानी में आपको इस हल्दी और काली मिर्च के पाउडर को मिला लेना है। इस तरीके से आपको इस पानी में इस हल्दी और काली मिर्च के पाउडर को मिला देना है। इस पानी को आपको थोड़ा सा अच्छी तरीके से मिक्स करना है और फिर इसे आप किसी बर्तन में डाल करके लगभग 5 से 10 मिनट के लिए हल्की आंच पर उबालेंगे। तो इस प्रोसेस को कंप्लीट करके मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों 5 से 10 मिनट उबालने और छानने के बाद आपको ये कुछ इस तरीके से मिलेगा। अब आपको दोस्तों इस पे जो चीज़ प्रयोग करनी होगी वो है 1 चम्मच शहद। दोस्तों यहाँ पे मैं इसमें 1 चम्मच शहद भी इस तरीके से मिला लूंगा। इसे अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है और बस ये नुस्खा तैयार हो जाएगा। दोस्तों इस नुस्खे का प्रयोग आपको करना कैसे है ये समझ लीजिए। जब भी कभी आपको खांसी की प्रॉब्लम हो, सीने में बलगम जम जाए या फिर बलगम निकले ना, तो उस कंडीशन में आप इस नुस्खे को इस तरीके से तैयार कर लीजिए और फिर इसे बिल्कुल गरम-गरम सिप सिप करके पीजिए। इससे न सिर्फ खांसी दूर होगी बल्कि सीने में जमा हुआ बलगम भी बाहर निकलेगा। दोस्तों इस नुस्खे से सर्दी जुकाम और बुखार की परेशानी भी दूर हो जाएगी। शरीर में इम्यूनिटी का लेवल बढ़ेगा, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी और सर्दी जुकाम, खांसी, बुखार और सीने में जमे हुए बलगम की परेशानी से आप तुरंत छुटकारा पा जाएंगे। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको ये नुस्खा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग घरेलू नुस्खे मिस न कर पाएं।
दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे एक और नए इंटरेस्टिंग से घरेलू नुस्खे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।